Hello Friends, मैं अमित अपने आज के इस वीडियो में PPF scheme से जुड़ी सारी बातों को आपके साथ शेयर करूंगा। इस वीडियो में हम लोग जानेंगे इसके बेनिफिट्स के बारे में, एलिजिबिलिटी के बारे में, इसे कहाँ खुलवाया जा सकता है, कितने अमाउंट से खुलवाया जा सकता है, इस अमाउंट पे हमें कितना इंटरेस्ट मिलेगा और बेस्ट टाइम क्या है इसमें पैसा जमा कराने के लिए और इसे कितना अवधि के लिए कराया जा सकता है और इसमें जो भी हम लोग पैसे इन्वेस्ट करते हैं, डिपॉजिट करते हैं, इस पे लोन और पार्शियल विड्रॉल के क्या नियम हैं। तो आइए शुरू करते हैं आज के इस वीडियो को। PPF scheme यानी Public Provident Fund. दोस्तों, ये एक ऐसा scheme है जिसमें आप कोई भी पैसा इन्वेस्ट करते हैं या डिपॉजिट करते हैं वो risk free होता है और इस पे अर्न किया हुआ इंटरेस्ट जो मैच्योरिटी पे आपको अमाउंट मिलता है वो tax free होता है और एक फाइनेंशियल ईयर में आपको इसके अंतर्गत डेढ़ लाख तक का टैक्स रिबेट भी मिलता है अंडर सेक्शन 80C के अंतर्गत। तो आइए जानते हैं इसकी एलिजिबिलिटी क्या है, कौन इसे खुलवा सकता है। कोई भी इंडिविजुअल जो इंडिया का रेसिडेंट है वो अपना अकाउंट खुलवा सकता है और कोई पेरेंट अपने माइनर का अकाउंट भी खुलवा सकता है, लेकिन एनआरआई इसके लिए अलाउड नहीं है। हाँ, अगर कोई एनआरआई स्टेटस होने से पहले अपना अकाउंट खुलवाया है तो वो उसे 15 इयर्स तक मैच्योरिटी तक उसे ऑपरेट कर सकता है, लेकिन उसे एक्सटेंड नहीं कर सकता। तो दोस्तों आइए जानते हैं इसे कहाँ खुलवा सकते हैं। इसे हम private sector bank and public sector bank दोनों जगहों पे खुलवा सकते हैं, जैसे SBI, Punjab National Bank, Bank of India, HDFC Bank, ICICI Bank and इसे पोस्ट ऑफिस में भी खुलवाया जा सकता है। तो आप अपने नियरेस्ट जो भी आपके सामने जो नज़दीकी हो आप उसे वहाँ जाएं और अपना अकाउंट खुलवा सकते हैं। इसे एक और माध्यम से भी खुलवाया जा सकता है ऑनलाइन। तो आप एसबीआई के, एचडीएफसी बैंक के, आईसीआईसीआई बैंक के, अदर ऐसे भी बहुत सारे बैंक्स के पोर्टल है जिसके पोर्टल पे आप जाएं और वहाँ ऑनलाइन भी अपने अकाउंट को खुलवा सकते हैं। तो दोस्तों अकाउंट खुलवाने के बाद अब आती है अमाउंट डिपॉजिट करने की बारी। तो इस पर हम कम से कम कितना अमाउंट डालकर इस अकाउंट को खोल सकते हैं। दोस्तों इस अमाउंट को हम मिनिमम 500 से रुपीज़ से खुलवा सकते हैं। एक फाइनेंशियल ईयर में अगर आप 500 रुपीज़ भी डिपॉजिट करते हैं तो ये अकाउंट आपका खुल जाएगा और मैक्सिमम लिमिट इसकी डेढ़ लाख है पर फाइनेंशियल ईयर।
तो आप 500 मिनिमम और डेढ़ लाख मैक्सिमम अमाउंट इस PPF अमाउंट में जमा कर सकते हैं। लेकिन हाँ, अगर आप एक माइनर अकाउंट भी खुलवा रखा है, अगर आप उसे खुद ऑपरेट कर रहे हैं तो आपका अकाउंट अगर है PPF में और माइनर अकाउंट दोनों का जो मैक्सिमम लिमिट होगा वो डेढ़ लाख होगा। यानी आप अपने अकाउंट में अगर सेवेंटी फाइव थाउजेंड जमा करते हैं एक फाइनेंशियल ईयर में तो अपने माइनर अकाउंट में मैक्सिमम सेवेंटी फाइव ही जमा कर सकते हैं। अगर इससे ज़्यादा अगर आप जमा करवाते हैं तो उस पर आपको ना रिबेट मिलेगा और ना ही उस पर आपको कोई इंटरेस्ट मिलेगा। तो ये बात आप ज़रूर ध्यान रखिएगा। आइए जानते हैं अब इस पर हमें क्या इंटरेस्ट रेट मिलता है। दोस्तों, करंट इंटरेस्ट रेट तो अभी इस पर एट परसेंट है, लेकिन इंटरेस्ट रेट जो होता है ये वेरिएबल होता है और हर क्वार्टर पे ये डिसाइड किया जाता है सेंट्रल गवर्नमेंट की तरफ से कि PPF scheme का इंटरेस्ट रेट क्या होगा। तो आइए जानते हैं बेस्ट टाइम क्या है इसमें पैसे डिपॉजिट करने के लिए। दोस्तों, अगर आप एक PPF account खुलवाते हो तो जो बेस्ट टाइम है इस पर पैसे डिपॉजिट करने के लिए, अगर आप मंथली करते हो तो एक से लेके पाँच every month, first to fifth, अगर आप इस ड्यूरेशन में पैसे जमा कराते हो तो उस पूरे महीने का इंटरेस्ट आपको मिलता है। लेकिन अगर आप फर्स्ट टू फिफ्थ में ना डालकर अगर सिक्स्थ को डालते हो तो उस पूरे महीने का इंटरेस्ट आपको नहीं मिलेगा, उसके नेक्स्ट मंथ से आपको मिलेगा बट उस मंथ का इंटरेस्ट नहीं मिलेगा। अगर ऐसे ही क्वार्टरली जमा कराते हो तो फर्स्ट एंड फिफ्थ ये डेट होगा आपका, और अप्रैल, जुलाई, अक्टूबर, जनवरी इन मंथ में आपको पैसे जमा करने होंगे। अगर हाफ ईयरली है तो डेट तो वही होगा first to fifth, but April and October in month में आपको पैसे जमा कराने होते हैं। अगर ईयरली आप करना चाहते हैं तो आप फर्स्ट ऑफ अप्रैल को पैसा जमा कराइए, आपको पूरे साल का इंटरेस्ट मिलेगा। आइए जानते हैं इसके मैच्योरिटी पीरियड के बारे में। दोस्तों, ये 15 इयर्स के लिए लॉक इन होता है, full financial year. Finance financial year का मतलब ये है कि अगर आप खुलवाते हो जिस साल, वो फाइनेंशियल ईयर काउंट नहीं होता है मैच्योरिटी फाइनेंशियल ईयर के, उसके बाद का जो फाइनेंशियल ईयर होता है वहाँ से आपका पहला ईयर काउंट होता है। इंटरेस्ट तो आपको मिलते हैं जब आप खुलवाओगे जिस फाइनेंशियल ईयर में, उसका भी इंटरेस्ट आपको मिलेगा, लेकिन आपका जो मैच्योरिटी के लिए पीरियड काउंट होगा वो नेक्स्ट फाइनेंशियल ईयर से काउंट होगा। फॉर एग्जांपल मैंने यहाँ पर दिखाया हुआ है, अगर आप अगस्त 2019-20 में, अगस्त 2019-20 फाइनेंशियल ईयर में अपना अकाउंट खोलते हो तो आपका जो फर्स्ट फाइनेंशियल ईयर माना जाएगा वो है 2021, और जो मैच्योरिटी होगा वो after 15 years thirty financial year thirty four fifth thirty five, इस फाइनेंशियल ईयर में आपका जो ये अकाउंट है वो मैच्योर होगा। और मैच्योर होने के बाद आप इसे एक्सटेंड भी करा सकते हैं फाइव इयर्स के लिए। हाँ, एक्सटेंड कराने के लिए दो कंडीशन है। एक, आप विदाउट इन्वेस्टमेंट एक्सटेंड कर सकते हैं, यानी कि जो भी आपका पैसा है उसे फाइव इयर्स के लिए एज एन एफडी, जैसे आप एफडी करते हो वैसे ही उस फाइव इयर्स के लिए उसे जमा करा दो, आप एक्सटेंड कर दो, या फिर आप बीच-बीच में अमाउंट को भी डाल सकते हो। लेकिन आपको ये वन ईयर पहले आपको डिसीजन लेना होगा कि आपको इसे एक्सटेंड करना है या नहीं करना। तो दोस्तों, अब बारी आती है लोन एंड विड्रॉल की। क्योंकि ये लॉन्ग टर्म इन्वेस्टमेंट है तो ऐसा हो सकता है कि बीच में आपको पैसों की ज़रूरत पड़ जाए, तो हमें कैसे लोन और पार्शियल विड्रॉल मिल सकता है, आइए जानते हैं। जो लोन फैसिलिटी है ये थर्ड फाइनेंशियल ईयर से सिक्स फाइनेंशियल ईयर तक रहता है। अगर आपको कोई भी लोन चाहिए तो वो आप थर्ड फाइनेंशियल ईयर से लेकर सिक्स फाइनेंशियल ईयर तक आप ले सकते हैं। इसकी एलिजिबिलिटी है जो आप 25% अगर आपके पास उस अकाउंट में टू लाख रुपीज़ डिपॉजिट कर रखा है तो आपको फिफ्टी थाउजेंड का लोन मिलेगा। और इस पर जो इंटरेस्ट रेट होता है वो टू परसेंट का होता है, यानी कि अगर आपको आपके डिपॉजिट पे एट परसेंट का इंटरेस्ट मिल रहा है तो आपको इस पे टेन परसेंट का इंटरेस्ट देना होगा, यानी कि दो परसेंट का आपको इंटरेस्ट भरना पड़ता है। आइए जानते हैं इसके विड्रॉल के नियम को। पार्शियल विड्रॉल अलाउड होता है आपको लोन के पीरियड ख़त्म होने के बाद, यानी सिक्स फाइनेंशियल ईयर के बाद सेवेंथ फाइनेंशियल ईयर से। सिर्फ आप एक विड्रॉल ही एक फाइनेंशियल ईयर में कर सकते हैं और जो विड्रॉल की लिमिट होती है वो fifty percent of your account balance, आपके अकाउंट में जितना भी बैलेंस है उसका पचास प्रतिशत आप विड्रॉ कर सकते हैं। तो दोस्तों ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है जिसे आप लोगों को जानना चाहिए। इनएक्टिव अकाउंट, अगर ये अकाउंट इनएक्टिव हो जाए किसी फाइनेंशियल ईयर में, अगर आपने पैसा नहीं जमा कराया किसी भी वजह से, अगर आप नहीं जमा करा पाते हैं किसी फाइनेंशियल ईयर में, तो क्या होगा? तो दोस्तों घबराने की कोई बात नहीं है। अगर कोई अकाउंट आपका इनएक्टिव हो जाता है तो सिंपली आप एरियर के तौर पे जितना जिस फाइनेंशियल ईयर में आपने पैसा नहीं जमा कराया, सपोज आपने दो फाइनेंशियल ईयर पैसा नहीं जमा किया, तो मिनिमम 500 500 आपको one thousand rupees as a arrear देना होगा और पेनल्टी 50 एंड 50 यानी एक सौ रुपये दो साल के लिए आपको पेनल्टी देना होगा। इतना देंगे तो आपका अकाउंट फिर से एक्टिव हो जाएगा और आप फिर से आप उसे कंटिन्यू कर सकते हैं। दोस्तों ये तो हो गई सारी बातें। तो आइए अब एक बार जान लेते हैं कि इसमें पैसा कितना जमा करेंगे और हमें मिलेगा कितना। अगर आप डिपॉजिट करते हैं पाँच हज़ार रुपये महीना, फाइव थाउजेंड मंथली, हम एज्यूम करके चल रहे हैं कि एट परसेंट का इंटरेस्ट रेट आपको मिलेगा। पंद्रह साल के लिए लॉक इन है, तो आपका जो मैच्योरिटी अमाउंट होगा वो है sixteen lakh ninety nine thousand seven hundred twenty three, सोलह लाख निन्यानवे हज़ार दोस्तों। पाँच हज़ार रुपये महीने अगर आप पंद्रह साल के लिए डिपॉजिट कर रहे हो तो आपको सोलह लाख निन्यानवे हज़ार रुपये मिलेंगे। आप डिपॉजिट कितना करते हो? आप डिपॉजिट करते हो नौ लाख रुपए, नाइन लैक्स, एंड आपका जो उस नाइन लाख पे इंटरेस्ट मिलता है वो सात लाख निन्यानवे हज़ार, यानी कि लगभग आठ लाख रुपए। तो दोस्तों ऐसे ही अगर आप दस लाख रुपए जमा करते हो, अब मैं मान के चल रहा हूँ आप मंथली इस दस लाख को जमा कर रहे हो, तो एट परसेंट इंटरेस्ट रेट के हिसाब से आपको मिलेंगे thirty three lakhs ninety nine thousand four hundred forty six, तैंतीस लाख निन्यानवे हज़ार। डिपॉजिट अमाउंट जो होगा आपका वो है अठारह लाख और इस पर मिलने वाला इंटरेस्ट होगा पंद्रह लाख निन्यानवे हज़ार, यानी सोलह लाख। डिपॉजिट अठारह लाख और आपको मिलेगा सोलह लाख, यानी दोनों मिला दो तो हो जाता है थर्टी फोर लैक्स। तो दोस्तों ये है ना एक अच्छा इन्वेस्टमेंट। आइए देखते हैं अगर आप फुल अमाउंट मंथली जमा कराते हो तो आपको क्या बेनिफिट मिलता है। अगर आप फुल अमाउंट जमा कराते हो बारह हज़ार पाँच सौ रुपये मंथली, तो आपको मिलेंगे forty two lakhs forty nine thousand, यानी कि आप इस पे जमा करते हो बाईस लाख पचास हज़ार रुपये और जो इंटरेस्ट मिलता है वो है उन्नीस लाख निन्यानवे हज़ार, यानी लगभग बीस लाख के ऊपर। ये काफ़ी ही अच्छा इन्वेस्टमेंट है। एक PPF account ज़रूर खोलें अपने लाइफ के लिए, अपने सिक्योरिटी के लिए। ये काफ़ी अच्छा इन्वेस्टमेंट है। और इवन आप कभी दिवालिया भी हो जाते हो, आप बिजनेसमैन हो, आप दिवालिया भी हो जाते हो, तो कोर्ट भी ये अनुमति नहीं देता कि आप अपने PPF account से अपने डेट का पेमेंट करो। तो दोस्तों ये काफ़ी secure, risk free, tax free investment है। इसे हमेशा करना, कि सभी को करना चाहिए और हर लोगों को करना चाहिए। एक इन्वेस्टमेंट PPF में ज़रूर रखें, ज़रूर करें। पाँच सौ रुपये से होता है मिनिमम, आप स्टार्ट करिए। जैसे पैसा आता है, कोई फिक्स नहीं है, आप उसमें हज़ार रुपये डालो, दो हज़ार रुपये डालो। दोस्तों कैसा लगा आपको ये वीडियो आप ज़रूर बताना। अगर अच्छा लगा हो तो प्लीज़ लाइक करें और मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you, thank you very much for watching.